हेलो एवरिवन दिस इस कादल शर्मा स्वागत आफ सभी का कादल शर्मा क्लासिज यूटुब चैनल में आधकी इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे देखिये जो language acquisition होता है उसका means यह होता है कि जो बच्चा कुछ भी learning करता है कुछ भी सीखता है कुछ भी अर्जित करता है तो वह naturally सीखता है हम उसे particularly किसी चीज के बारे में training नहीं देते जब हम देखते हैं, बच्चे बिल्कुल छोटे होते हैं, around two years, तो हम उन्हें language के लिए किसी class में नहीं, कोई classes प्रोवाइड नहीं करते, बच्चा अपने आजपा सीखता है, अपनी family से, अपनी primary environment में, और वो grasp कर लेता है चीज़ों को, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं language acquisition, तो discuss करते हैं with the help of nots, when we learn something without a systematic and conscious process, जबी भी हम कोई चीज या फिर कोई language बिना conscious process के सीखते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं language acquisition, and it is a natural process, यह एकदम natural process है, इसमें कोई भी हम artificial जो environment है, वो create नहीं करते हैं, तो इसके key points देखते हैं one by one, फर्स्ट पोइंट है, शब conscious process, अब शब conscious process में क्या है, यानि हमारा जो mind होता है, वो अचेतन होता है, यानि mind है जो active नहीं होता, इसमें हम बिना active होई learning करते हैं, second key point है, need natural environment, acquisition के लिए important है, कि उसमें हम प्राकर्दिक environment में सीखते हैं, जो हमारा natural environment होता है, उसमें सीख के हम क्या करते हैं, अपनी language का development करते हैं, no instructions, यहाँ पर आपको कोई instructions नहीं देता, यहाँ पर हम खुद से सीखते हैं, acquires their home language, mother tongue, first language, यानि acquisition के through हम क्या करते हैं, home language, mother tongue, first language, तीनों का मतलब एक ही है, तो acquisition की help से हम first language सीखते हैं, यहाँ बोल सकते हैं, अपनी mother tongue सीखते हैं, वही पर अगर हम learning की बात करेंगे, तो learning के through हम क्या करते हैं, second language सीखते हैं, next है focus on meaning communication, not grammar reforms, जो grammars के rule होते हैं, forms होते हैं, तो acquisition में हम उस पर धान नहीं देते, ठीक है, next point है implicit knowledge, अब implicit knowledge में क्या है, जो indirect knowledge हम लेते हैं, क्योंकि बच्चे का mind unconscious होता है, ठीक है, तो बच्चा indirectly knowledge लेता है, ना कि directly, next point है passive learning, अब passive learning में क्या है, वही बात आ जाती है, कि बच्चा unconsciously सीखता है, वो active नहीं है, next point है informal environment, यहाँ पर जो environment होता है, वो formal नहीं होता, बच्चा informal, जो अनौप चारिक वातावरन होता है, उसमें सीखता है, अब यहाँ पर यह देख लेते हैं, process क्या है, या फिर हम बोलते है, stages क्या होती है, language acquisition की, ठीक है, past stages बोल सकते हैं, इसकी past stages होती है, पहली stage होती है, pre-talking stage, pre-talking यानि, बच्चे ने अभी बोलना start नहीं किया है, अभी वो co-ing करता है, co-ing का मतलब क्या होता है, अभी वो कुछ-कुछ words बोलता है, like a, b, ma, ऐसे words बोलता है, ठीक है, इनकी जो stage होती है, वो होती है, 0 से 6th month, next है babbling age, अब babbling stage कौन सी होती है, जब बच्चा 6th to 8th month का होता है, यहाँ पर बच्चा, कुछ-कुछ words babbling करना start करता है, जैसे, मा, मा, पापा, ऐसे words बोलने start कर देता है, ठीक है, वो भी दूसरों से सी के, जैसे जब parents होते हैं, अपने बच्चों को बुलवाते हैं, कि ऐसे बोलो, ऐसे बोलो, तो बच्चा babbling start कर देता है, next stage है हमारी holophorestic stage, अब इस stage में क्या होता है, यहाँ पर जो बच्चा होता है, 9 से 18 मन्त का होता है, और यहाँ पर इस stage की speciality यह है, कि बच्चा clear one word बोलना start कर देता है, अभी तक जो पहले की दो stages थी, pre-talking and babbling में क्या है, बच्चा half of words बोलता है, बट यहाँ पर बच्चा one word, बिल्कुल clear बोलना start कर देता है, like mamma, water, ऐसे ऐसे words बोलने start कर देता है, next है two word stage, ठीक है, इसमें बच्चा एक से ज़्यादा words बोलता है, like two, three, ऐसे words बोलता है, इसको हम बोलते हैं mini sentences, यानि छोटे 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 sentences, बच्चा बनाने लग जाता है, और इसका जो time period होता है, वो होता है 18 to 24 months, last stage होती है हमारी telegraphic stage, अब इस stage में क्या होता है, यहाँ पर जो बच्चा है, telegraphic stage में, 24 से 30 months का होता है, यानि हम बोल सकते हैं, around two years होता है, begin to using words with correct meaning, अब इस stage में बच्चा 2 से 30 साल के around हो चुका है, यहाँ पर जो बच्चा है, चीजों के जो words होती है, language की, उसके meaning खुद से निकालना start कर देता है, क्योंकि वो आपने आसपास सुनता है, चीजों को देखता है, तो वो उसके meaning भी खुद निकालने लगता है, उसे बोलते है, telegraphic stage, तो I hope आपको acquisition क्लियर हो गया होगा, अब हम next बढ़ते हैं, language learning के तरह, language learning अपोजिट होता है, language acquisition का, acquisition में हम क्या करते हैं, acquisition में हम चीजों को खुद से नहीं सीखते, वो चीज़ हमें आजाती है, ठीक है, grasp कर लेते हैं, खुदी चीजों को अपने environment से सीख की, but learning में क्या होता है, environment create किया जाता है, कि हमें ये चीज़ सीखनी है, अपना mind prepare किया जाता है, active mind किया जाता है, तो वो होता है, language learning, learning is a process of acquiring new skills, learning में क्या होता है, हम new skills सीख रहे हैं, ठीक है, और knowledge and improving the skills which are existing, अब यहां existing skills का means है, कि acquisition के थुरू हमने जो language सीख ली, या जो skills हमें आती है, जब हम proper environment में उसको learn करते हैं, तो हमारी जो existing skills है, उसमें improvement हो जाती है, यहां पर example देखिएगा, example लिया है, learning is like a child learns a second language, अब ही हमने बात की थी, language acquisition में, जब बच्चा acquisition करता है, तो वो किस language में करेगा, जो उसकी mother tongue होगी, वो कोई भी हो सकती है, mother tongue उसकी, जो वहां की reasonable language, या mother tongue first language होती है, लेकिन जब बच्चा learning करता है, तो वो second language सीखता है, अगर मान लीजिए, आपके first language हिंदी है, तो ओविस सी बात है, बच्चे second language learn करेगा, like English, ठीक है, इसके key points सेख लेते हैं, key points में first point है, conscious process, learning कैसा process है, conscious process, यहाँ बच्चा conscious होता है, कि मुझे ये language सीखनी है, अपना mind प्रिपेर रखता है, next है second language, second language में क्या होता है, बच्चे को पता होता है, कि first language तो उसकी, उसकी mother tongue हुई, लेकिन second language वो learn करता है, need formal situation mostly, acquisition में क्या हो रहा था, acquisition में बच्चे अपने आसपास से, अपने environment से सीख रहा था, लेकिन यहां क्या है, एक formal situation create की जाती है, for example school, school में बच्चे को ऐसा environment दिया जाता है, जहां बच्चा formal way से language को या चीज़ों को सीख पाता है, fourth है focus on grammar rules, अब यहां पर क्या है, यहां पर grammar rules पर focus किया जाता है, next point है हमारा explicit knowledge, अब explicit knowledge क्या होती है, यहां पर direct और clear goal होता है, एक्विजिशन में बच्चा indirectly, अब यह बच्चा छोटा होता है acquisition के period पे, तो उसे नहीं पता होता है, उसे क्या सीखना है, क्या नहीं, उसको जो शब्द अपने आसपास, जो language सुनता है, वो बोलने लग जाता है, भले उसको meaning ना आता हो word का, बट यहां पर clear goal होता है, तो वो क्या होता है, बच्चा explicit करता है चीजों को, direct और clear goal होता है, next है active learning, जैसे कि हम पहले ही बात कर चुकी है, कि जो learning है, बच्चा उसमें active होता है, और जो acquisition है, बच्चा उसमें passive होता है, यानि unconscious होता है, learning में क्या है, child is aware, जो बच्चा होता है, aware होता है, उसे पता होता है, वो second language सीखेगा, consciously सीखता है, actively and awarely सीखता है, knowing what he and she is learned, thank you, वीडियो अच्छी लगी हो, तो please like करें, मिलते हैं next वीडियो में,